सो हेलो नमस्कार एवरीवन, मैं आपकी होस्ट आलिया आज फिर से एक बार आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे आपके official YouTube channel Yamuna express पे Gurudev Real Estate में। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम Greater Noida की सीरीज़ चला रहे हैं और इस सीरीज़ में हम डे पर डे आपको एक नई वीडियो लेकर आते हैं Greater Noida की एक नए सेक्टर के साथ, और उस सेक्टर को दिखाते हैं, वहाँ की फैसिलिटीज़ को दिखाते हैं, वहाँ पे क्या क्या प्लॉट साइजेज़ हैं, क्या क्या पार्क की फैसिलिटीज़ है, क्या कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ हो रही है और क्या वहाँ पे क्या क्या फैसिलिटीज़ आ रही है, वो सब कुछ आपको दिखाते हैं हमारी वीडियो के माध्यम से। तो आज हम उस सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करते हुए एक नई वीडियो लेकर आए हैं। ये वीडियो हमारी Greater Noida के इंडस्ट्रियल सेक्टर की वीडियो है, ecotech 1 सेक्टर की वीडियो आज हम कवर कर रहे हैं और इसमें हम आपको दिखाएंगे कि सेक्टर में क्या क्या फैसिलिटीज़ है, किस कौन सा प्लॉट किसको अलॉट किया गया है, मेनली क्या है सेक्टर की साइजेस और क्या है रोड साइज़, क्या डिटेल्स है, तो एक बार ही देखते हैं। और मास्टर प्लान में सेक्टर कहाँ एग्जिस्ट करता है, सबसे पहले हम वो देखते हैं कहाँ पे एग्जिस्ट है इसका है। तो बेसिकली वीडियो स्टार्ट करते हैं। Greater Noida industrial plot sector Ecotech 1 master plan में चलते हैं फर्स्टली और देखते हैं कि सेक्टर कहाँ पे है, मास्टर प्लान पे इसका एग्जिस्टेंस कहाँ पे है। मास्टर प्लान की बात करें तो सेक्टर आपको शहर के बीचों बीच में दिखने वाला है, मीन सेंटर में है ये एक तरीके से, ये इंडस्ट्रियल सेक्टर आपका। बाकी सेक्टर जैसे कि आप देख, मैं आपको ये सेक्टर दिखाऊं तो मास्टर प्लान में आप देखेंगे यहाँ पे है ये सेक्टर, ये आपका ecotech 1 सेक्टर है। कासना आपने सुना होगा, वो भी इसी के पास आता है, जो जहाँ पे हमारे आ, किसान वाले प्लॉट भी आपको देखने को मिलेंगे, तो वो यहाँ पे आता है। उसके बाद स्वर्ण नगरी यहाँ पे दिख रहा है आपको, R H O one, sigma one, sigma two, ये सब सेक्टर इसके साथ लगे हुए हैं। और जैसे कि ये सेक्टर मेनली आपको शहर के बीचों बीच दिखेगा, अदरवाइज आप देखिए ये सारे इंडस्ट्रियल सेक्टर हैं आपके। ये एक साइड आपको दिख रहे होंगे, ये आपका ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे है, ये एक्सप्रेसवे है आपका ईस्टर्न पेरिफेरल। और कुछ प्लॉट आपके यहाँ पे, कुछ सेक्टर जो है इंडस्ट्रियल के आप इस साइड भी ऐसे देख सकते हो। तो इंडस्ट्रियल के सेक्टर आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेंगे। वैसे तो इंडस्ट्रियल के सेक्टर आपके कई हैं यहाँ पे, हम धीरे धीरे एक एक करके सारे सेक्टर को कवर करेंगे और आपको दिखाएंगे कि कहाँ पे कौन कौन सा सेक्टर है, किस किस लोकेशन पे आ रहा। बट आज हम जिस सेक्टर की बात कर रहे हैं वो सेक्टर बिल्कुल हमारे सेंटर पे लोकेटेड है, शहर के बीचों बीच में। इसके पास आपको रेजिडेंशियल के काफ़ी अच्छे पॉश सेक्टर देखने को मिलेंगे। parichowk से इसका इसका डिस्टेंस की अगर हम बात करेंगे तो मात्र दो किलोमीटर का डिस्टेंस है इसका parichowk से। नियर इसकी कनेक्टिविटी की बात करेंगे तो नियर पे आपको parichowk का मेट्रो स्टेशन पड़ेगा, parichowk की लोकेशन पास की है, तो बेसिकली लोकेशन इसकी बहुत अच्छी है।
फैसिलिटीज़ के हिसाब से। अब एक बारी लेआउट में चलते हैं और देखते हैं उसमें क्या क्या फैसिलिटीज़ है। ये हमारा ecotech 1 का लेआउट है। लेआउट की हम अगर बात करते हैं तो ये हमारा सेक्टर है, ये पूरा हमारा सेक्टर है। ये दूसरा सेक्टर है आपका यूपीएसआईडीसी का, ये पूरा सेक्टर है। अगर हम इसकी आउटर रिंग रोड की बात करें तो 80 से 60 मीटर की रोड है इसकी आउटर रिंग रोड। उसके बाद मेनली इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा जिसे हम कहते हैं, एक बहुत ही बड़ा हिस्सा जो कि सेक्टर का है, बेसिकली पूरा सेक्टर का बहुत बड़ा हिस्सा, एक बहुत बड़ा पार्ट जो है अलॉट किया गया था Honda S I E L cars company को। अब इसकी यहाँ पे कॉरपोरेट ऑफिस भी आ गए हैं, मैन्युफैक्चरिंग के पर्पज़ से इसको अलॉट किया गया था। इसमें अब इसका कॉरपोरेट वर्क भी होने लगा है, तो कॉरपोरेट ऑफिस भी इसकी इसी के अंदर चलने लगी है। तो एक बहुत ही बड़ा हिस्सा जैसा कि आप देख सकते हैं ये इसको अलॉट किया गया था होंडा कंपनी को। बेसिकली इंडिया का इसका पूरा जो वर्क था वो यही मैन्युफैक्चरिंग होती थी होंडा की। उसके बाद अब इसमें इसका कॉरपोरेट का भी काम होने लगा है। इसके बाद और भी प्लॉट्स हैं, जैसे कि ये प्लॉट नंबर 2, ये प्लॉट नंबर 3 है, प्लॉट नंबर 5 यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद ये ये भी कुछ प्लॉट हैं, ये भी अपने आप में बहुत बड़ा बड़ा साइज जो है एक्वायर करते हैं ये प्लॉट्स भी। इनमें भी बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ आपको आज रनिंग में दिखाई देगी, ये अलग अलग प्लॉट्स हैं। उसके बाद कुछ पार्ट इन्होंने कॉमर्शियल का दिया हुआ है, ये कॉमर्शियल बेल्ट अभी रनिंग में नहीं है, बट आपको यहाँ पे कॉमर्शियल बहुत जल्द रनिंग में दिखाई देगा। उसके बाद इस इस पूरी लोकेशन की हम बात करें तो अगर आप इधर जा रहे हो तो ये आपको pari chowk पड़ेगा इस साइड में, और अगर आप इस साइड में आ रहे हो तो आप कासना साइड जाओगे। सेक्टर जैसे मैंने मास्टर प्लान में बताया था, इधर की लोकेशन पे आपको सिग्मा 1 देखने को पड़ेगा। सेक्टर की जो ये कासना है आपका। मेन एंट्री रोड की हम बात करेंगे तो ये सेक्टर की आपकी मेन एंट्री यहीं से होती है, होंडा के पास से ही इसकी एंट्री है। और अगर इसके नियर की फैसिलिटीज़ की बताऊं तो यहाँ पे आपको ये एक तरीके से आपका साइट 4 इसे कहा जाता है। रेडिसन होटल हो गई, यहाँ पे आपको रेडिसन होटल देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे आपका फोर्टिस का हॉस्पिटल देखने को मिलेगा, फोर्टिस हॉस्पिटल।
उसके बाद यहाँ पे आपको ग्रैंड वेनिस मॉल भी देखने को मिलेगा। तो इसके पास में ही आता है आपका, ecotech 1 के पास आता है। तो ओवरऑल ये सारी फैसिलिटीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी इस सेक्टर के नियर में। काफ़ी बड़ा सेक्टर है, पर एक तरीके से देखा जाए तो इसको मेनली जो एक तरीके से अलॉट किया गया था वो होंडा को ही अलॉट किया गया था। तो यहाँ पे आपको ये सबसे बड़ा जो एक इंडस्ट्री देखने को मिलेगा होंडा का मिलेगा। उसके बाद ये सारे प्लॉट्स भी वर्किंग में हैं, यहाँ पे भी बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ आपकी ऑलरेडी रनिंग में हैं, तो यही कहीं आपको देखने को मिल जाएंगी। तो ये हमारा ecotech 1 इंडस्ट्रियल सेक्टर है। तो ये हमारा ecotech इंडस्ट्रियल सेक्टर था जो हमने आपको दिखाया, और इसी तरीके से इसके और भी इंडस्ट्रियल सेक्टर हैं जो हम आप हमारे आगे हमारी वीडियो में देखेंगे यहाँ पे और कौन-कौन से इंडस्ट्रियल सेक्टर हैं। तो इस सेक्टर से रिलेटेड तो कोई भी क्वेरी अगर आपकी होती है या और भी कोई इसी सेक्टर से रिलेटेड या Greater Noida से रिलेटेड कोई भी और क्वेरी आपकी होती है तो आप हमसे ज़रूर कांटेक्ट करिए। हमसे कांटेक्ट करने के लिए जो आपका मीडियम है, फर्स्टली तो हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है Yamuna expressway Gurudev real estate, and उसके बाद अगर आप हमसे ऑन कॉल जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए नंबर है nine eight seven three double four two nine seven one, nine six six seven five one nine zero zero two, nine nine five eight five four eight six four one. इन तीनों नंबर का यूज़ करके आप हमसे ऑन कॉल जुड़ सकते हैं। आपकी जो भी क्वेरी है, जो भी तरीके का आपका एक, एक होता है कि आप माइंड सेट कर रहे हो कुछ Sale ● Purchase के लिए, कुछ इन्वेस्टमेंट के लिए, या कुछ एंड यूज़ पर्पज़ से आप देखना चाहते हो, लोकेशन कनेक्टिविटी आपके अकॉर्डिंग हो और आप कंफ्यूज हो इनमें, या कोई हमारी वीडियो आप देख रहे हैं जहाँ से आपको ऐसा लगता है कि आपको इस सेक्टर के बारे में और पता चलना चाहिए, आप इंटरेस्टेड हो, आपकी रिक्वायरमेंट के आसपास का सेक्टर है, तो आप हमसे वो सारी क्वेरीज इन सारे मीडियम को यूज़ करके ईजिली कर सकते हैं। बाकी हमसे जुड़ने के लिए आपके पास ये हमारी ऑफिशियल इंस्टाग्राम आईडी है, ये हमारी फेसबुक आईडी है और ये हमारा यूआरएल एड्रेस कोड है वेबसाइट का। इनके थ्रू भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। यहाँ से जुड़ के आपकी जो भी क्वेरी है, जो भी क्वेश्चन होते हैं वो आप हमसे पूछिए ज़रूर। और आशा करती हूँ वीडियो पसंद आएगी। एक तरीके की ये हमारी एक एक उम्मीद है, एक चीज़ हम लेके फॉलो करके चल रहे हैं कि हमें एक तरीके से आपको इस पूरे एरिया से अवेयर कराना है, आपको यहाँ के बारे में सब कुछ बताना है। तो हर एक सेक्टर को हम कवर कर रहे हैं। सेक्टर में जिस भी सेक्टर में जो भी चीज़ें आ रही हैं वो आप तक पहुँचा रहे हैं, ताकि अगर इसके आसपास का कोई सेक्टर आप परचेज़ करना चाहते हो, इसके आसपास के कोई सेक्टर को आप सर्च कर रहे हो, तो आपको पता हो कि उस सेक्टर के आसपास में जो सेक्टर आ रहा है उसमें क्या है। तो बेसिकली आपको पूरे एरिया का हम अवेयरनेस के लिए एक ये सीरीज़ चला रहे हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है, वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक किया करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन रखिएगा ताकि हमारी जो भी वीडियो आती है वो पहले आपके पास पहुंचे। फिलहाल आज के लिए इतना ही।
कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय दिया करिए कि आपको वीडियो कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है तो अप्रिशिएट ज़रूर किया करिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.